दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar sachivalay सहायक परीक्षा में अब कुछ ही दिन बचे हुए हैं। अगर आप मन बना चुके हैं कि हमको book लेकर जाना है परीक्षा हॉल में, निसंदेह आप book लेकर जा सकते हैं। तीन book अलाउ है एनसीईआरटी का। तो एनसीईआरटी में आपको कौन सा book ले जाना चाहिए, किससे आपको मैक्सिमम फ़ायदा मिलेगा, काफ़ी अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर बताइए कौन से book हम ले जा ले जा सकते हैं। तो मैं आपको तीन ऐसा book बताऊंगा। Book ले जाने में क्या आपको रणनीति बरतनी चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा कि बेस्ट आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए और क्या गलती नहीं करना है ये भी ध्यान में रखना होगा आपको। सबसे पहले आपको पता है कि एनसीईआरटी के book आपको ले सकते हैं, मार्केट में उपलब्ध है। हिंदी में चाहे तो हिंदी में ले सकते हैं, इंग्लिश में चाहे तो इंग्लिश में ले सकते हैं, लेकिन तीन ही book अलाउ है। तीन ही book तीन सेक्शन के लिए आपको बनाया गया है। तो आप कौन कौन से book ले जा सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि कोशिश यही करना है कि book ना ही देखे तो बेटर है, क्योंकि वहाँ पर बहुत कम समय मिल पाएगा। मुझे लगता है कि अगर पहले से आप काफ़ी प्रैक्टिस किए होंगे तो 10 से 15 मिनट मैक्सिमम आपको मिलेगा। अगर पूरा क्वेश्चन आप बना लेते हैं या कुछ क्वेश्चन में डाउट रहता है तो उसे अंतिम में आप देख सकते हैं। हाँ, यहाँ पर याद रखिएगा 5 से 6 क्वेश्चन में भी आप बढ़त बना लेते हैं book से देखकर, तो यानी कि मेरिट लिस्ट में आपका एकदम स्थान ऊपर रहने वाला है, ठीक। अगर कुछ क्वेश्चन का आप बढ़त बना ले रहे हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन पर 4 नंबर है, नेगेटिव 1/4 है, ये आप सभी बात जान रहे हैं। 150 क्वेश्चन आएगा, 600 नंबर का आपका एग्जाम होने वाला है। तीन सेक्शन में क्वेश्चन रहेगा, साइंस मैथ आपको लगभग 50 क्वेश्चन, रीजनिंग का 50 क्वेश्चन और बाकी जीके करंट अफेयर का 50 क्वेश्चन, टोटल 150 क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो इस 150 क्वेश्चन में से आप सबसे बेस्ट मैं आपको बताऊंगा कि मैथ का, मैथ क्योंकि 25 से 26 क्वेश्चन, 30 भी क्वेश्चन हो सकता है, वो डिपेंड करता है साइंस का कितना क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक। तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम होने वाला है, तो साइंस का भी क्वेश्चन अच्छा खासा पूछा जाएगा, मैथ का भी, और जो सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका है कि टेंथ क्लास के अकॉर्डिंग ही आपके मैथ पूछे जाएंगे। तो उसमें आप देखिएगा, ये एनसीईआरटी का टेंथ क्लास मैं बता रहा हूँ, एनसीईआरटी का टेंथ क्लास आप नाइन्थ क्लास भी देख सकते हैं, उसमें भी आप चैप्टर देख सकते हैं और चैप्टर देख कर अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा कौन सा कमज़ोर है कि मैं कौन से book ले जा सकता हूँ। सेवेंथ का भी देख सकते हैं। तो ये टेंथ क्लास का एनसीईआरटी का book आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसमें क्या है मैथ में, तो वास्तविक संख्या दिया है, बहुपद दिया है, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग, द्विघाती समीकरण, क्योंकि एडवांस से क्वेश्चन ना के बराबर ही पूछे जाएंगे, एक से दो क्वेश्चन पूछ दिए जाए वो भी ज़्यादा है, मुझे लगता है कि ना ही पूछा जाएगा, बाकी कुछ कहा नहीं जा सकता, अपने तरफ से तैयारी बेहतरीन रहनी चाहिए। द्विघात समीकरण से क्वेश्चन दे सकता है एक, समानांतर श्रेणी, त्रिभुज, निर्देशांक ज्यामिति और त्रिकोणमिति का परिचय, त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, वृत्त रचनाएं और वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, आयतन और संख्यांकी प्रायिकता, प्रोबेबिलिटी। टोटल देखिएगा ये आपको 15 आपको चैप्टर मिलेंगे टेंथ क्लास के मैथ में एनसीईआरटी में। तो अगर मान लीजिए कि आपका प्रोबेबिलिटी कमजोर है तो प्रोबेबिलिटी देख लीजिए, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वहाँ पर book खोलकर देख सकते हैं, उस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि टेंथ पर ही आपका पूछा जाएगा, तो नाइन्थ और टेंथ दोनों में से एक मैथ का book आपको ले जाना ही सही रहेगा, ठीक। और अगर आप book ले जाने के लिए सोच रहे हैं तो, तो मैं तो बोलूँगा कि टेंथ का सबसे बेस्ट रहेगा। अगर हमको ले जाना होता तो मैं टेंथ क्लास का ही book ले जाता, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थ्रू टू डी का आप फार्मूला सभी याद कर लीजिएगा, क्योंकि टू डी का आपका जैसे कि वर्ग हुआ, त्रिभुज हुआ आपका, ये सब क्वेश्चन का फार्मूला मतलब क्षेत्रमिति, के लगभग टू में जो आते हैं उनका आपको याद कर कर जाना होगा, क्योंकि दो से तीन क्वेश्चन तो क्षेत्रमिति का पक्का बनेगा, आप देखना, ठीक। फिर आप देखिएगा कि चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, परसेंटेज, यहाँ से क्वेश्चन मैक्सिमम रहते टाइम वर्क टाइम एंड वर्क के। तो आसान क्वेश्चन रहेगा मुझे जहाँ तक लगता है, कुछ क्वेश्चन मॉडरेट और हाई लेवल के भी रहेंगे। तो आपके टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि ये चैप्टर आप देख सकते हैं कि नहीं। हिंदी में यहाँ पर मैं आपको टेंथ क्लास का जो है यहाँ पर चैप्टर देख, ये आपको हिंदी में भी आप देखिए, हिंदी में यहाँ पर टेंथ क्लास का चैप्टर है। इसके बाद मैं बोलूँगा कि सामान्य अध्ययन में आपको कौन सा बुक ले जाना होगा। मैं तो बोलूँगा कि कुछ ऐसा बुक ले जाया जाए कि डायरेक्ट चैप्टर खोले तो उसके आंसर निकल कर आ जाए। जैसे मुझे लगता है कि टेंथ का आपका अगर ज्योग्राफी आप लेकर जाते हैं तो वो मुझे लगता है कि अच्छा होगा, नाइन्थ का टेंथ का ज्योग्राफी ले जाते हैं तो। जैसे ज्योग्राफी में आप देख सकते हैं कि ये एन का ही है टेंथ का। यहाँ भारत आकार और स्थिति, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत के भौतिक स्वरूप, यहाँ से क्वेश्चन तो बनता ही बनता है। और एकदम समझिए कि अगर बुक ले जाना है तो ये जरूर बुक ले जाइएगा। ज्योग्राफी का जितना भी छः से सात क्वेश्चन बनेगा यहाँ से आपको भारत के भूगोल से यहाँ से कन्फर्म देखने को मिलेंगे। अपवाह तंत्र यानी नदी के बारे में, जलवायु के बारे में यहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक। फिर आप देखिएगा प्राकृतिक वनस्पति और प्राणी के बारे में और जनसंख्या के बारे में। यहाँ से आप देखिएगा छः चैप्टर है, लेकिन ये अव्वल चैप्टर कहा जाता है। यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में ज्योग्राफी से देखने को मिलता है। यानी कि ऊपर का ये तीन चैप्टर तो ये आप याद रखिएगा, जैसे कि आकार और स्थिति भारत का और भौतिक स्वरूप हुआ या अपवाह तंत्र हुआ, यहाँ से तो क्वेश्चन श्योर है कि आता है। जलवायु से भी क्वेश्चन बनता है। तो ये आपको ले जाना होगा तो ज्योग्राफी का बुक ले जा सकते हैं, क्योंकि तीन ही बुक अलाउ है। अगर हिस्ट्री आपका कमजोर है तो हिस्ट्री के भी बुक ले जा सकते हैं। तो मैं तो रहता तो ज्योग्राफी का यही बुक ले जाता, ज्योग्राफी का बुक ले जाता। फिर आपको आता है कि अब आगे का क्या किया जाए, तो साइंस का बुक, साइंस के बुक में क्या ले जाया जाए। तो आपको पता है कि एनसीईआरटी में साइंस में आप देखिएगा नाइन्थ या टेंथ हो, तीनों एक ही में दिया रहता है, यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों एक ही में होता है। तो अगर टेंथ क्लास के साइंस का बुक ले जाते हैं, यानी कि साइंस के टोटल पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक बात ध्यान में रखिएगा, साइंस के क्वेश्चन खोजने की क्षमता भी आपके पास होनी चाहिए, यानी कोई भी बुक ले जा रहे हैं तो क्षमता ये होनी चाहिए कि क्वेश्चन एक बार में हम खोज लें, ठीक। अगर या उससे रिलेटेड अगर थ्योरी है तो वहाँ से हम क्वेश्चन अगर दे रहा है उससे रिलेटेड तो हम बना लें। तो ये बुक आपको पढ़ा लिखना भी रहना चाहिए, ये नहीं कि बस हम देख लिए और मतलब कि बुक खरीद लिए और ले जाकर देख, नहीं, पढ़ना पढ़ा भी रहना चाहिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो वहाँ से जल्दी से अपना डाउट क्लियर कर ले, ठीक। So chemical reaction and equation यहाँ से आप देख सकते हैं, एसिड बेस साल्ट यहाँ से क्वेश्चन बनता है, देखेंगे प्रीवियस ईयर में भी क्वेश्चन बना हुआ है। मेटल नॉन मेटल से क्वेश्चन बनता है, कार्बन और इट्स कंपाउंड से बनता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि पीरियोडिक क्वालिफिकेशन ऑफ एलिमेंट से बनता है, लाइफ प्रोसेस दिया हुआ है। फिर यहाँ पर आप देख लीजिए कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन क्वेश्चन बनता है, how to organism जो रिप्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन बनता है reflection, reflection of light, light से क्वेश्चन बनता है, इलेक्ट्रिसिटी से बनता है, मैग्नेटिक इफेक्ट से क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ से क्वेश्चन तो हमेशा साइंस में आपको देखने को मिले हैं, ठीक। और अगर ये बुक ले जाते हैं तो मुझे लगता है कि आपका उपयोग में काम जरूर आएगा, मतलब उपयोगी ये बुक साबित हो जाएगा आपका टेंथ क्लास का अगर ले जाते हैं या नाइन्थ का भी साइंस ले जाते हैं तो, ठीक। ये देख सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया समीकरण, अम्ल क्षार लवण, धातु अधातु, ये केमिस्ट्री का चैप्टर है। कार्बन और उसके यौगिक आप देख सकते हैं, तत्वों के आवर्त वर्गीकरण देख सकते हैं, जैव प्रक्रम हो गया या नियंत्रण और समन्वय, यहाँ से क्वेश्चन देख सकते हैं। जीव जनन कैसे करते हैं यहाँ से, अनुवांशिकता और जैव विकास, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन यहाँ से देख सकते हैं। मानव नेत्र और रंग बिरंगी संचार नेत्र से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है साइंस में। विद्युत और आपको देखिएगा विद्युत धारा के जो चुंबकीय प्रभाव है यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। ऊर्जा के जो स्रोत हैं, हमारा पर्यावरण, पर्यावरण परिस्थितिकी से क्वेश्चन बनता है। तो ये टोटल देखा जाए तो यहाँ पर भी सोलह चैप्टर देखने को मिलता है, लेकिन मैं बोलूँगा कि एक बार जरूर दो बार आपको पढ़ लेना होगा, क्योंकि आपको क्वेश्चन जब ढूंढिएगा तो ये भी पता होना चाहिए कि किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, और वो एक बार में आपको चैप्टर निकाल लेना होगा, क्योंकि समय बहुत कम मिलेगा। आप लोगों को लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा समय है, सवा दो घंटा। अगर आप लोग एग्जाम देते होंगे तो अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि समय बहुत ही कम है ये, क्योंकि इसमें टोटल अगर देखा जाए तो पचहत्तर क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग ही है, और इससे बढ़ भी सकता है, मतलब कि मैथ रीजनिंग का क्वेश्चन बढ़ भी सकता है, लेकिन मुख्यतः देखिएगा पचहत्तर क्वेश्चन से कम, मतलब एट अराउंड रहता है, इसके करीब रहता है। तो पचहत्तर क्वेश्चन के लिए आपको समय चाहिए होता है। मैथ के लिए आपको देखिएगा कोई कोई मैच में तीन तीन चार चार मिनट लग जाते हैं, क्वेश्चन फंस जाते हैं, तो, तो उसको ध्यान में रखते हुए आपको ये रणनीति अपनानी होगी। तो तीन बुक मैंने बताया, टेंथ क्लास का बुक सबसे बेस्ट होगा, मुझे लगता है एक बार आपको पढ़ लेना चाहिए। अभी ले जाने के लिए सोच रहे हैं या पढ़े हुए हैं तो लेकर जा सकते हैं आप। काफ़ी अभ्यर्थी पूछ रहे थे तो मैंने मुझे लगा कि ये बता देना चाहिए, क्योंकि आप पाँच से छः क्वेश्चन भी बढ़त बना ले रहे हैं बुक से, तो समझिए कि मेरिट लिस्ट में आप दावेदारी ठोक सकते हैं, ठीक। यानी कि पाँच से छः क्वेश्चन मतलब कि पाँच क्वेश्चन मतलब बीस नंबर का, और बीस नंबर अच्छा खासा नंबर कहलाता है पीटी में आने के लिए, ठीक। यानी कि टोटल छः सौ में आप देखिएगा तो बहुत से ऐसे होंगे कि दो दो एक एक नंबर के लिए इधर उधर होंगे, क्योंकि नेगेटिव भी है इसमें। तो आपको अपनी बेस्ट देना है। अब आप अपना रणनीति बना लिए होंगे, काफ़ी अभ्यर्थी बोल रहे थे तो मुझे लगा कि ये बुक आपको ले जाना चाहिए। बाकी आप लोग कमेंट कर सकते हैं, और बेस्ट तो यही होगा कि बुक का उपयोग ना ही करे तो ठीक है। बाकी अगर मतलब ये भी नहीं है, अगर बुक ले जाना है, ठान लिए है ले जाने के लिए तो ले जाइए, क्या दिक्कत है, जब अलाउ है तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, जो बुक आपको अलाउ है वहीं आपको लेकर जाना है, ठीक। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।